Hello everyone, I welcome you to Gils Mentor e-learning channel. आज आप अपना की है, Indian Quality दा, next topic करांगे, जो कि important है, for all Punjab Government exam, like PPSC, PSSB, Patwari, and other exams like SSC, NTPC, UPSC, and State PCS. But before we begin, जोना नहीं नहीं सब्सक्राइब नहीं कीता है, ओकी है, first of all चैनल नहीं सब्सक्राइब करांगे, and after that, bell icon नहीं जुरू press करने, ताकि तो उन्हों की है, regular notifications मिल दी रहे. तो start करने अपना आज दा topic, आज दा अपना topic है, Vice President of India. अपने इस दे previous lecture दे वे चापा की है, President of India, तो बारे कुछ information डिसकस कीती सी, आज दा अपना topic रहेगा, Vice President of India. या, Vice President, President, PM, ना तो directly question असपाइब की है, कि minimum age की required है, elections दे लिए, oath, कौन दुआ आनदा ओंदा है नो, resigning letter है कि नू submit कर देने, elections कि दा होंदे, इस टाइब की है, directly questions, MCQ questions, स्वाइशन का है अग सरी कोशन की है रिपीट हो जांदे आज आपना topic है vice president नाल दे नाल आपकी है अपना जो काल दा टॉपिक किताइँ प्रेजिडेंट इन भी नाल दिनाल किया है, रिवाइस कराँगे. आपाट जिदा आपने प्रीवेस लेक्ट्रेंट देवेश कीता सी, इन्टैर्ट इन्टैर्ड इन्टिूशन दा वहाईस किए है, युनियन एक्सेक्वुटिफव. दिमेंशन है, मजब जो पार्ट फिफ्ट है और डील करता है, एक्सेक्यूटिफ्स दिनाल, एक्सेक्यूटिफ्स कौन हुन दे है, प्रेजिदेंट, वाइस प्रेजिदेंट, प्राइम मिनेस्टर, कांसल अफ मिनेस्टर, यह सारा कुष्की है अपर डील कल देख लिया सी, तो पार्ट 15 अपना कंटिन्म कीता अपा काल स्टाट कीता सी, जिदे भीच आपा प्रेजिदेंट कर ले सी, आज दहा कार वाइस अपना प्रेजिदेंट टोपिक है, आज आपा ओडिसकस करांगे, बींस पार्ट 15 कि ए, प्रेजिदेंट दुन大 पी डील करता है पार्ट 5 हुए है मलब कि इनने साधली वाइस प्रेजडेंट कोई राय सग रहा है इद्धा इन्दे कोशिए इंप पॉर्टेंट या प्रेजडेंट दे तो नों आर्टिकल से याद कंदी लोडनी हैं गे आर्टिकल जो आपा फॉर्स्ट थ्री फोर पार्ट कीते सी इनना दे थोड़ तो जो इंडिया दा वाइस प्रेजडेंट हुन दा वही कि है राज्यसबा दा चेर्मेंट हुन दा एप पॉइंट नोट डाउन का लो हैडिंग पा लो वाइस प्रेजडेंट तो फॉर्स्ट था लिखो कि जो वाइस प्रेजडेंट है वो जो वाइस प्रेजडेंट दा सेकेंड हाइस्ट ऐस है इंदिया तबेच फस्ट हाइस्ट ऐस्ट अफस्ट हुंधा प्रेजडेंट ता अरो माद वाइस्टेनट लिखो की यो चेहरमैं अफ़ हुआरा आज्येशबह य। इस दुयिखने राज्येशबह ना, अमिखने का मेंखित अन CAD, A.CNA很 तो vice president दे election same जिदा president दे indirect elections हुँदे, indirect elections हुँदे बट एदे विच किये है सिर्फ जो members of both houses of parliament means लोगसभा लोगसभा एं राजेसभा दे जो members हुँदे है सिर्फ ओही participate का दे both elected and nominated राजेसभा लोगसभा दे जो भी member है चाहे हो elected है चाहे हो nominated है वो दोनों participate का दे election दे which vice president दे vote state दा कोई भी nominated या elected member या union territories दा कोई भी elected या nominated member participate नहीं का दे एक बहुत ही difference है president और vice president दे election कि आप आपने previous lecture देख्या हमा 171 प्र्रावच्छ elections दे विच elected member parliament दे elected member state legislative दे मलब MP MLS और elected member दो यूटी दिली और पुदुचरी दे पाटिस्पेट कर दे लेकिन वाइस प्रेजडेंद दे लेक्शन दे विच की है लोगसभा राजय सभा दे members पाटिस्पेट कर दे members दोनों elected and nominated दोनों टाइप दे जो members होंदे मलब member of parliament पूथ लोगसभा राजय सभा दे पाटिस्पेट कर दे एद विच स्टेट दा कोई मेंबर है या मिनिस्टर है कोई पाटिस्पेट नहीं कर दा है method पर सेम होंदा है उही single transferable vote वाला जो आपका आलबे डिसकस किता सी कि जनना ने election दे विच पाटिस्पेट कीता होंदे उनना दे नाम देते होंदे विच किया preference फिल करनी होंदी कि first preference की दी है second preference किनों देनी है तो single transferable vote वाला method method सेम है president दा भी single transferable vote होंदा है vice president दा भी single transferable vote होंदा है लेकिन elections participation difference है president दे विच elected member of parliament elected member of state legislative and elected members of state legislative of UT दिली और पुद्दुचरी दो यूटी दे members पाटिस्पेट कर दे लेगें vice president देंदर सिर्फ और सिर्फ पार्लेमेंट दे member लोगसभा और राज्यसभा दोना दे ही elected plus nominated member की है participate कर दे है I hope तो नोग दिफ्रेंस समझ आ रहा हुगा अपने notebook दे विच नोट कर लो को दे डारेक्टली करेंगे वर M.C. की उसकोशन आ जान दे है कि vice president दे लेक्शन दे विच कौन-कौन participate कर दे लता है वो दे विच्छल आयान दे कि member of Rajya Sabah second option दे member of Lok Sabah third आयान दे है कि nominated member of Lok Sabah and Rajya Sabah fourth option आया दे है कि members of state legislators मतलब MLS तो दे विच्छ की है fourth answer wrong हुगा क्योंकि vice president election दे विच्छ सिफ लोग Sabah राजय Sabah दे ही members केड़े members बोत elected and nominated members participate कर दे तो आया वोप तो नों चंगी तरह समझ आ गया हुगा कि vice president election दे विच्छ कौन participate कर दा है method same है single transferable vote वाला सिर्फ इनना याद रखो कि vice president जो है वो chairman हुदा है राजयसबादा election दे विच्छ पार्लेमेंट दे ही member participate कर दे है और कि है vice president दा जो office हुदा हुद सेकेंड highest office हुदा है इंडिया दा हुण eligibility की है criteria की है गर किसे इंसान ने vice president दे एलेक्शन दे लिए खड़े होने ता दू की की requirement है फॉस ता की है इंडिया दा citizen होना चाहिए है second है 35 years of age 35 years ही age minimum required है vice president दे लिए और 35 ही minimum age required है president दे लिए तो age दोना दी सेम है और citizenship दा भी जो criteria है उसेम है third जो point है कालिफाइड होना चाहिए लेकिन जो प्रेजिडेंट बनादी की है लोग सबादे मेंबर बनादी कौलिफिकेशन होने चाहिए दिये तो आपा तेन पॉइंट डिसकस किते वाइस प्रेड ना दा कि एक ता कि है सिटेजन होना चाहिए इंडिया दा प्लस 35 एर सी एज होने चाहिए और एक क्वालिफाइड होना चाहिए राजय सबादा मेंबर बनादी जरूरी नहीं कि राजय सबादा मेंबर होना होगा मतलब कि राजय सबादा मेंबर ही पटस्पिट का सकता है लक्षन ते विच ए नहीं है का क्वालिफिकेशन होने क्वालिफिकेशन लिख नहीं लिखे मेंबर होना चाहिए कमपसर है नहीं कौई लोकल जोब नहीं चाहिए ओस अफ प्रॉफिटन नहीं होना वर एक्जामपल लुद्धा कोई गचेछरी स्कूल उननाने की है वाइस प्रेज़न दो प्रमेंट लिक्षन रणना है तो पहला उनों अपनी जॉब चटनी पाएगी, मालब जो स्कूल दी टीचिंग दी जॉब है उनों चटनी पाएगी, उस तो बाद ही वाइस प्रेजिडेंट दे एलेक्शन दे वेच पर्सपेट कर सकेंगे, तो एच चार की है, इलिजिबिलिटीज है, वाइस प्रेजिडेंट दे एलेक्शन दे लिए, फॉर्स्ट की है, इंडिया दा सेटिजन, सेकेंड है, थर्ड है, थर्ड है, राजे सबादा मेंबर्स परनली क्वालिफाइड होना चाहिए, फॉर्थ है, कोई भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं हो चाहिए था, थोण उस तो बाद ही अपना की है, इलेक्शन होगे, टर्म किने साल दा होंदा है, टर्म की है, फाइव यर्स दा होंदा है, मतलब एक इंसान की है, पांथ साल आंदे लिए वाइस प्रेजिडेंट रह सकता है, और वाइस प्रेजिडेंट की है, री इलेक्श पांट साल दा ही प्रेस्देन्दावी टार्म होंद है।Tom 5 साल दा इस उनलेंख 10 सेट विकंट कि कंद्धा है। ब्स अगर कोई प्रेस्ट प्रेस्डेन्द की है फुरा ऐस पांट साल दता प्रेस्डेन्दावी 흡िश्द हो जाए ≤ वाकेंसी को ख़ली ऊंदी ऑफस दे विच। वाइस प्रेजेडन अपिस दे भी थार्ड हूंद है अगर उखोधी रजाय case करदें रजाय किनूज करदें? प्रेजडेंट नूज आपकार धेख़ है कि प्रेजेडन अपने रजीगनेशन लेटर दिन्दे है है रिजिगेनेशन लेटर सब्मेंट कर दे है प्रेजीडेन नो मैं वैने आप दोनों आपस ही ऐक दूसरे नो की है अपना रिजिगेनेशन लेटर दिन दे जिनदे है झोंपर है जो भी याद कर लों कई वा कुछन आयंदे means submit करते है President नो Next अपना Oath दा 69th article दे विच मैंशन है Vice President दी Oath Vice President की है The Oath है जो ओह की Administrate करते है President ये भी बहुत important point है कि Vice President Oath लेंदा है या फिर उनों Oath दुवानदे है President पर President ओथ कॉन Administrate करते है Chief Justice of India Resignation Letter ते आपसी Exchange करते है लेकिन Oath दा वैस्थेटि अद्मिस्ट्रेंट सेंड और फुछ थिए अपने दिसप सेंद घृत के रिखुस करेंट सेंडिन और कुई फिए अगर उस मुझन आपने द्वारा किई है कोई बंदा नॉमिनेट करेगा और पॉइंट करेगा वाईस्टेट्चन नोगे और अद्रेस करेंद लिए प्रेजडेंण देख्ण कुई हो इंसन नोमिनेट किता जायी का जो वाईस्टेट्न की है वुथ अड्मिनिस्ट्रेट बैंगे लेकिन अग इलेक्शन दे विच कोई भी डाउट या डिस्प्यूट अगर हुंदे है वाइस प्रेजेंट तो उनों की है सौल सिफ सुप्रीम कोट ही का दिया और सुप्रीम कोट जो भी डिसीजिन हुंदा है देविच वो फाइनल हुंदा है सुप्रीम ही कोट की किया है प्रेजेंट द लेक्षन दे विछ कोई डाउट यां डिस्पीयूट नों दिसकेस का दिया मारलबलोद लिए उपर कोई चैर्में और मुष्ट कंवेगा लगेगा तो उस टायम टे Examples आपना वाइसप्रेजेंट्ट्रेम उले में से घ्याराइव आपनिंदी ये ओैर देवीच फॉर्स से गे वाइस प्रिसंट इंडिया दे विच डॉक्टर स RATHER KHRISNA डोक्टर स RATHERMKRISNA Bye एन्डिया प्रच्ट वाइस-प्रेजिडेंड धॉय। न मियाद रख लिए नॉससा को में है राधा कुछना पॅर। प्रेमट वाइस-प्रेजिडेंड है आं गला क्या निट२ कि वाइसप्रेजिडेंड है टुतू एफूत है इन्टियूनिय। 1950 दे जो elections ओए सी गे उनना दे बाद की है first जो vice president है ऐस राधा कृष्णे बने ऐसी और present vice president है when can I do तो आज आपड डिस्कस कीता है vice president दे बारे एक और जो पिया आपड discuss कीता है जो important है वो की है एक बार discuss कर लेने दुबारा first कि ऐ वाइस प्रिजेंट दा second highest office हुनदा वाइस प्रिजेंट जो ए इंडिया दा second highest officer है second highest office हुनदा इदा second point लिखो की chairman हुनदा vice president है की है raja sabad और chairman हुन दे है इस second point लिखो जना चो question अंदे आर्टिक अस तो question नहीं आंदे second highest officer है vice president लिख मेंदा है members of parliament participate कर दे है elections दे विच means member of parliament both लोग सभा राज्यसभा दे elected plus nominated member दोनों members participate कर दे है vice president election दे विच state दा कोई भी member participate नहीं करता election दे विच minimum age की नहीं है minimum age 35 years होने चाहिए है इंडिया दे citizen होना चाहिए है और राज्यसभा दा member बनादी की है qualities होने चाहिए चाहिए और कोई भी office of profit नहीं होना चाहिए और कोई भी government job या फिस इत्रीट government job नहीं होने चाहिए दी ओध जो है ओध अध्मिस्ट्रेट किती जन्दी ये प्रेजडेंट द्वारा वाइस प्रेजडेंट नो पांठ साल दे लिए vice president दे सकते है eligible हुन ने मचस्ट रहती है नहीं हो सफीरम कोड ही करेगी और supreme court धा ही डिसीजन कि है vice president election दे विच्चाएम ऐफेर ऑदे discussion इर डविच की है final रहेगा तो यह आपर डिसकस किता है जब आप वाइस प्रेज़ेंट देना इंपोर्टेंट पॉइंट्स कोशे नहीं आदे हैं कि टैनोर किन्दा होंदा वाइस प्रेज़ेंट दा किन्ने मिनिममम एज रिक्वार्मेंट है इलेक्शन दे वेच कौन पाटिस्पेट करदा है चेर्मेंट कौन होंदा इंडिया दा चेर्मेंट कौन होंदा राजयस प्रेज़ेंट की है चेर्मेंट होंदे राजयस प्रेज़ेंट की है चेर्मेंट होंदे राजयस प्रेज़ेंट की है और कोई भी इलेक्शन दे वेच डिस्प्यूट एन डाउट नू की है सुप्रीम कोट ही इना दा फाइनल डिसीजिन लन दे तो यह आपड़ डिसकस कीता है वाइस प्रेजिडेंट दे पारे नेक्स्ट अपना की है मंडे नू टेस्ट हुगा जो भी इस वीकती वेच अपर इनने भी टापिक कवर कीते है उधना रिरेटेट की है मंडे नू टेस्ट हुगा तो एक देन दो अडिकोल है चंगी तरह रिवाइस करके फिर मंडे नू की है फुल आउट फुल मार्क्स लेक कर